राधिका आपटे पाच्ट फिल्म में किये गए लव मेकिंग सीन के बाद काफी लाइम लाइट में रही है राधिका को काफी कॉंट्रोवर्सीज का शिकार होना पड़ा लेकिन राधिका ने अपनी इस लव मेकिंग सीन को हमेशा सही बताया और इसे स्क्रिप्ट की requirement बताया राधिका ने अपने इंटर्व्यू में पाच्ट को लेकर बात की है और इसे सही बताया है राधिका ने इंटर्व्यू में कहा अगर वो स्टोरी के प्लॉट के साथ रिलेटिव हो आपका इरादा सही होना चाहिए लेकिन अगर सिर्फ मनुरंजिन के लिए एक महिला नेकिद होकर डांस करती है तो ये acceptable नहीं है ये वाकई माइने रखता है कि इसे क्यों आपने फिल्म में डाला है राधिका ने आगे कहा फिल्में हमारे देश में महत्वपूर्ण स्थान रखती हैं लोग इने लेकर emotional रहते हैं मैं पाच्ट में फिल्माए न्यूड सीन के साथ जो हुआ उसे लेकर aware हूँ लेकिन जो महिला आए या पुरुष इस फिल्म से connect हुए उन्होंने इसे nudity का चश्मा लगा कर नहीं देखा परिशानी तब होती है जब nudity दिखाए गए विशे से एकदम बाहर हो साथ ही मुझे नहीं लगता कि हमारी audience immature है फिल्म पाच्ट में रादिका आप्टे और आदिल हुसैन पर love making scene फिल्म आए गए थे scenes fully intimate होने के कारण इसे sensor board के कहने पर थोड़ा blur भी कराया गया था हाल ही में दिये एक interview में पॉन स्टार से बॉलिवोड आक्टरस बनी सनी लियोनी ने अपनी sex life से जुड़ा चौकाने वाला खुलासा किया है यूट्यूब चानल को दिये interview में सनी लियोनी ने आपती जनक हालत में पिता द्वारा पकड़े जानी की बात स्वीकार की है interview में सनी लियोनी ने बताया कि टीनेज में उनका दिल तब तूटा था जब उनकी family Michigan से California shift हुई थी वो एक hot लड़के को date कर रही थी वो इतना अच्छा था कि सनी को हर रोज अपने हाथों से love letter लिखता था वो basketball खेरता था, hot और handsome था लेकिन मेरे parents उससे नफरत करते थे सनी ने बताया एक बार हम दोनों साथ थे बड़े से hall के corner में मैं उसकी गोद पर बैठी थी हम intimate हो रहे थे तब ही मेरे पिता ने हम दोनों को एक बार आपत्ती जनक हालत में पकड़ लिया था पिता आए और मुझे डाटने लगे डाड को देखकर मैं बहुत ज्यादा डर गई थी वो मेरी life का सबसे बुरा incident था फिल्मी परदे पर अपनी छाप छोड़ने वाली अक्ट्रस और मॉडल मंदिरा बेदी ने गोवा ट्रिप से स्विमिंग पूल में तस्वीरें शेयर की हैं आने वाले 15 एप्रिल को मंदिरा बेदी 45 साल की हो जाएंगी लेकिन उम्र की इस दहलीस पर भी मंदिरा अपने फिगर को लेकर हमेशा चर्चा में रहती है के लिए तस्वीरें शेयर करती रहती है कई लोगों को पॉन स्टार से बॉलिवर अक्ट्रस बनी सनी लेओनी ने इंस्पायर किया है नेपाली अक्ट्रस अर्चना पनेरू इन ही में से एक है जो नेपाल की सनी लेओनी के तौर पर मशूर है सोशल नेटवरकिंग साइट, फेस्बुक और ट्विटर पर आपत्ती जनक फोटोस शेयर करने के बाद अर्चना सुर्खियों में आ गई थी 17 साल की अर्चना भासी, भीमदत्ता नेपाल की रहने वाली है फिलहाल वो काट मंजू में रहती है सितंबर 2015 में अर्चना ने सोशल मीडिया पर अपनी सेंसेशनल फोटोस शेयर करना शुरू किया था कुछ ही दिनों में वो इंटरनेट पर फेमस हो गई थी वो सनी लेओनी को अपना रोल मॉडल मानती है इंटरनेट पर अर्चना और उनकी मा सुनीता की कई आपती जनक फोटोस शेयर करने के बाद उनके खिलाफ F.I.R. दायर की गई थी जिसके बाद पुलिस ने उन्हें और उनकी मा सुनीता को गिरफतार भी किया था अर्चना ने स्कांडल के चलते सुर्खियां बटोरी वैसे ही उनकी मा सुनीता ने भी इंटरनेट पर बोल्ट फोटोस शेयर करना शुरू कर दिया फरवरी 2016 में उन्होंने डेब्यू फिल्म जिसमें की अनौंस्मेंट ट्विटर पर की फिल्म 2017 में रिलीज हुई हाल ही में शारुख फिल्म की प्रमोशन के लिए एहमदाबाद पहुँचे यहां उन्होंने सेवा Self Employed Woman Association की महिला वर्करों से बात की फिल्म प्रमोशन के दौरान जब शारुख ने एक महिला का हाथ चूमते हुए अपनी ही फिल्म जब तक है जान का डायलोग बोला तो वो शर्म से लाल हो गई शारुख ने कहा तेरी आखों की नमकीन मस्तियां तेरी हसी की बेपरवाह गुस्ता कियां तिरी जुल्फों की लहराती अंग्राईयां नहीं भूलूंगा मैं जब तक है जान जब तक है जान खेर अभी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चट पेटी नियूस देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई